Welcome to my channel guys, स्वागत है आप लोगों का मेरे चैनल में। जैसा कि आप देख रहे हो yes bank लिमिटेड पे आज की वीडियो है। गाइस आप लोगों को पता है कि प्राइवेट सेक्टर की ये yes bank कंपनी है जिसने 2024 और 25 में 5000 करोड़ रुपए के रिकवरी टारगेट से आगे निकलने की उम्मीद मतलब जताई है। बैंक ने मैनेजिंग डायरेक्टर और चीफ एग्जीक्यूटिव ऑफिसर प्रशांत कुमार ने आज के दिन नतीजों के बाद कॉन्फ्रेंस कॉल में ये जानकारी दी थी कि उन्होंने कहा कि हमने फाइनेंशियल ईयर 2024 से एंड 25 में 5000 करोड़ रुपए के रिकवरी का लक्ष्य रखा है, मतलब जो टारगेट प्राइस रखा है। एंड अब तक हमने अड़तीस सौ करोड़ रुपए की रिकवरी की है। एंड गाइस अगले ही क्वार्टर फोर में फाइनेंशियल ट्वेंटी फोर में पंद्रह सौ करोड़ रुपए की वसूली की उम्मीद मतलब इन्होंने जताई है। एंड yes bank ने ये भी कहा है कि दिसंबर क्वार्टर में yes bank ने 231.6 करोड़ रुपए का नेट प्रॉफिट दर्ज किया है। कंपनी का मुनाफा एक साल पहले ही 51.5 करोड़ रुपए रहा है। एंड ये इसी लिहाज से देखा जाए तो कंपनी के मुनाफे में सालाना आधार पर 349.7 प्रतिशत की बढ़ोतरी देखने को मिली। हालाँकि 231.6 करोड़ रुपए का नेट प्रॉफिट बाजार के अनुमान से कमजोर ही रहा है। एंड बाजार को तीसरे क्वार्टर में yes bank का मुनाफा लगभग 415.1 करोड़ रुपए का अनुमान, मतलब उनका एक अनुमान था कि इतना 415 करोड़ रुपए का इनको नेट प्रॉफिट हो सकता है, बट ऐसा नहीं हुआ है गाइज। और मैं बता दूं कि yes bank की नेट इंटरेस्ट इनकम का मुख्य आय पिछले वर्ष से अगर देखा जाए तो पिछले साल से केवल 2.3 प्रतिशत से बढ़कर 2016.8 करोड़ रुपए पे हो गया है। एंड जबकि पिछले साल के क्वार्टर की, क्वार्टर में ही जो नेट इंटरेस्ट था, नेट इंटरेस्ट इनकम थी वो 1970.6 करोड़ रुपए पे रही थी। गाइस देखिए बैंक का ग्रॉस नॉन परफॉर्मिंग एसेट जिसको हम एनपीए कहते हैं वो 2.0 प्रतिशत रहा एंड इसमें पिछले साल के मुकाबले 2.0 प्रतिशत से कोई बदलाव नहीं हुआ है। दूसरी ओर दिसंबर जो क्वार्टर के लिए एनपीए पिछले साल के मुकाबले 1.7 प्रतिशत की तुलना में 0.9 प्रतिशत ही रहा। yes bank का ग्रॉस एनपीए सितंबर क्वार्टर में 4,319 करोड़ से थोड़ा बढ़कर 4,457 करोड़ रुपये हो गया, जबकि नेट एनपीए क्वार्टर के आधार पर 1,885 करोड़ रुपए से बढ़कर 1,934 करोड़ रुपए पे हो गया है। गाइस देखिए पिछले ही एक महीने में yes bank में अगर आप देखोगे ना वन मंथ के अंदर 19 प्रतिशत की तेज़ी देखने को मिली है। एंड वही मैं बता दूं साल भर के अंदर इसमें 9 प्रतिशत के, छः महीने के अंदर देखिए छियालीस प्रतिशत की इसके अंदर काफ़ी अच्छा इसने मतलब रिटर्न गेन किया है। सो गाइस देखिए अब जैसे धीरे धीरे अब पहले ये दिवालिया होने वाली थी और अब ये पैनी स्टॉक हो गया है, खाली इकतीस हज़ार करोड़ का ही देखने को मिलता है एक तरीके से है पैनी, लेकिन है गाइस ये रिस्की।
रिजल्ट अच्छे आए हैं, ठीक है, लेकिन बाजार के मुकाबले इतने भी अच्छे देखने को नहीं मिलते हैं। आगे और भी अच्छा ये ग्रो कर सकता है और भी अच्छा रिजल्ट दे सकता है। तो बाकी मैं आपको यही कहूँगी कि खुद से स्टडी करिएगा, चेक करिएगा गाइज, एंड तभी इन्वेस्ट करके चलिएगा। सो गाइज मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में। चैनल पर नए हैं ना तो लाइक सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। Bye guys, thank you.